नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? जय माता दी, Jay Shri Ram. जया एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही हर तरह के पापों से मुक्ति मिलती है। पद्म पुराण के अनुसार भगवान कृष्ण ने खुद धर्मराज युधिष्ठिर को जया एकादशी की महिमा के बारे में बताया था। आइए हम सब जया एकादशी के व्रत की कथा को सुनते हैं। पद्म पुराण के अनुसार चिरकाल में एक बार स्वर्ग में स्थित नंदन वन में उत्सव का आयोजन किया जा रहा था। इस उत्सव में सभी देवगण, सिद्धगण एवं मुनि उपस्थित थे। उस समय उत्सव में नृत्य और गायन का कार्यक्रम चल रहा था। नृत्य और गायन का गायन गंधर्व और गंधर्व कन्याएं कर रहे थे। उसी समय नर्तिका पुष्यवती की दृष्टि गंधर्व माल्यवान पर पड़ गई। माल्यवान पर नर्तिका पुष्यवती मोहित हो गई। इससे नर्तिका पुष्यवती अपनी सुध खो बैठी और अमर्यादित ढंग से नृत्य करने लगी। वहीं माल्यवान अपनी बेसुध होकर गाने लगा। इससे सभा में उपस्थित सभी लोग क्रोधित हो उठे। यह देख स्वर्ग नरेश इंद्र क्रोधित हो उठे और उन्होंने दोनों को स्वर्ग से निकाल दिया। साथ ही यह श्राप दिया कि दोनों को पिशाच योनि प्राप्त होगी। कालांतर में हिमालय आकर दोनों पिशाच योनि में कष्टकारी जीवन व्यतीत करने लगे। एक बार माघ मा, माघ मास की शुक्ल पक्ष की माघ मास की शुक्ल पक्ष की जया एकादशी आई और माल्यवान और पुष्यवती ने उस दिन कुछ अन्न नहीं खाया और फल खाकर दिन व्यतीत किया। साथ ही साथ दुख और भूख के चलते रात्रि जागरण भी किया। इस दौरान दोनों ने श्री हरि का स्मरण और सुमिरन किया। दोनों की भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान नारायण ने पुष्यवती और माल्यवान को प्रेत योनि से मुक्त कर दिया। भगवान विष्णु की कृपा से दोनों को सुंदर शरीर प्राप्त हुआ और दोनों दोबारा स्वर्गलोक चले गए। जब वहां पहुंचकर इंद्र को प्रणाम किया तो वह चौंक गए। इसके बाद उन्होंने पिशाच योनि का उपाय पूछा। तब माल्यवान ने बताया कि एकादशी के व्रत के प्रभाव और भगवान विष्णु की कृपा से दोनों को पिशाच योनि से मुक्ति मिली है। इसी प्रकार जो व्यक्ति जया एकादशी का व्रत रखता है उसे पिशाच योनि नहीं मिलती और मोक्ष की प्राप्ति होती है। जय श्री कृष्णा।